हेलो गाइज, इंडिया और रसिया की एनुवल समिट कैंसल हो गई है, जो पहले कभी नहीं हुआ, 2002 से समिट है थी यह, मतलब चल रही थी और अभी तक कैंसल नहीं हुई थी, इस बार हुई है, जानेंगे इस वीडियो में क्या हुआ है, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो गाइज, 2002 में यह ट्रीटी साइन हुई थी कि हर एयर, रसिया के प्रिसिडेंट और इंडिया के पी-म हर साल मिलेंगे, और रिजनल टॉक और इंडिया और रसिया के रिलेसिंसिप कैसे आगे लेके जाना है, वो हर साल बात किया करेंगे, और जो भी रिजनल टॉक होती वो करेंगे, तो ये पहले कभी नहीं हुआ, कुछ भी हुआ हो, पर ये समिट कभी और तब लोगों को लग रहा है मतलब बहुत सारी रिपोर्ट्स आ रही है कि इंडिया और रसिया के रिलेशनसिप खराब हो गया है इवन राउल गांदी जी ने ट्वीट किया है कि मतलब रसिया और इंडिया के ये रिलेशनसिप खराब ना करे गवर्मेंट बातें बोल रहे हैं हर न्यूज कह रही है कि रिलेशनसिप खराब हो गया है विकॉज रसिया चाइना के कैम्प में जाके बैठ रहा है क्योंकि अभी चाइना मतलब रसिया ने बोला था कि इंडिया पपिट बन चुका है बैस्टरन देशों की मतलब USA की और यूरोप की और मतलब बहुत सारे कमेंट किया है रसिया ने ब्रिक समिट के बाद तो माना जा रहा है कि इंडिया ने उस से गुसा होके ये समिट कैंसल कर दिया ये रिपोर्ट्स कह रही है और दूसरी रिपोर्ट्स ये भी कह रही है कि रसिया को अच्छा नहीं लग रहा कि इंडिया USA के कैंप में जाके बैठ गया है और उन्हें अपना फ्यूचर ठीक नहीं लग रही है कि अगर इंडिया USA के कैंप में जाके बैठ गया है तो उन्होंने कैंसल कर दिये तो ये सब रिपोर्ट्स आ रही है बट आप यह ऐसे देखो कि अभी थोड़ी सी 2019 में इंडिया ने अभी एन्वल समिट हुई थी रसिया में तो एक बिलियन डॉलर रसिया को दिया था और 2020 में ऐसा किया हुआ कि हम बट्वल समिट भी नहीं कर रहे है तो आप क्या सोचते हो इस बारे में कमेंट डाउन कि इंडिया और रसिया के रिलेसंस सिप खराब हो रहे है क्योंकि रसिया ने मतलब हम ब्रहमोज बना रहे हैं रसिया के साथ इवन निउक्लियर ट्रीटी कर रखिया तो निउक्लियर पावर प्लांट बना रहे है रसिया और रसिया बहुत अच्छा दोस्त भी मना जाता है तो आप अपने कॉमेंट करिये ओपीनियन कि आप क्या सोचते हो अगर वीडियो अच्छ लगी हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करिये मैं ऐसी वीडियो जाता रहूँगा अपने दोस्तों से भी वह लिए एन्वेज, कल मिलते हैं है बनाइस टे